नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपको हमारे इस चैनल पर प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे STRC और MECC के बीच में जो ये T10 match होने वाला है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर दोनों ही टीमों के पूरे ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन बैटिंग ऑर्डर के साथ प्रोवाइड करने वाला हूँ। दोस्तों कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए नजर आएंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पर खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको बताऊँगा कि किसे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस मैच के अंदर लेना सही रहेगा। तो दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगा तो एक बार इस वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करना। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले T10 और T20 मैचेस का आपको इसी प्रकार वीडियो और इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टेट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको जरा भी हेल्प मिलता है तो इस वीडियो को एक बार लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करें। दोस्तों आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, तो हमें लाइक करके सपोर्ट जरूर करें। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को एक बार ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, जैसे आप इस इस एरो के बटन पर क्लिक करते हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल अपडेट इसी ग्रुप में मिलेगा। अगर कोई भी चेंजेस होता है हमारी team में, कोई भी अगर बदलाव आता है तो फाइनल team आपको यहाँ पे शेयर कर दिया जाएगा। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल गया है दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। तो I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। चलिए अब स्टेट्स की ओर आगे बढ़ेंगे। दोस्तों ग्राउंड वही रहेगा, ठीक है। ये जो सारे मैचेस हो रहे हैं दोस्तों यहाँ पे ब्रिजब्रॉक क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा और मैच टाइमिंग चार शाम शाम चार बजे और दूसरा मैच जो है शाम छः बजे आपको देखने को मिलने वाला है दोस्तों। और यहाँ का पिच कंडीशन की बात करेंगे दोस्तों तो मैं आपको बता दूं ये बैलेंस पिच है, 110 के आसपास एक एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पे देखने को मिल जाएगा आपको आसानी से। दोस्तों STRC के जो team है यहाँ पे जो है आपको विकेट कीपिंग में खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों। यहाँ पे अजीत घोष जो कि team के चार मैचेस अपने T10 के करियर में खेला हुआ है, जहाँ पे बाईस रन बना के एक विकेट निकाले हैं। देखो रिकॉर्ड शानदार है दोस्तों और बढ़िया प्लेयर है। अगर आप इनको ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि देखो ये जो है ना आपको विकेट कीपिंग करते हुए नजर आएंगे और विकेट कीपिंग करते हुए आपको स्टंपिंग से, कैचेस से भी पॉइंट्स देंगे और इस वजह से ये खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। देखो बढ़िया प्लेयर है और इस वजह से मैं कह रहा हूं इनको अपने team में ट्राई करना, विकेट कीपिंग से चांसेस है कि आपको पॉइंट्स देंगे। बाकी रौनक जैन ये भी आपको विकेट कीपर में नजर आएंगे, लेकिन एक ही मैचेस खेला है, सत्ताईस रन स्कोर करा है, इनको आप अवॉइड कर सकते हैं। बाकी बात करेंगे परमजीत सिंह, एक मैच के अंदर सत्ताईस रन स्कोर करा, आप इनको भी ड्रॉप करना, इनका भी रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है, ठीक है। बाकी बैटिंग में अगर आप देखेंगे STRC की team की तरफ से आपको यहाँ पे सजात हुसैन खेलते हुए नजर आएंगे। T10 दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे, छः मैच के अंदर यहाँ पे दोस्तों अठासी रन स्कोर करा है। हालांकि बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, लेकिन अगर आप इनको चाहें तो एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हैं, ये आपको team के टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे।
दोस्तों वहीं अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे अर्श, यहाँ पे दोस्तों अर्शवीर अर्शवीर सिंह के बारे में, तो इनका अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे 11 मैच के अंदर 41 रन प्लस 7 विकेट है, राइट हैंड बैटिंग करेंगे दोस्तों। बाकी यहाँ पे बात करेंगे भूषण राजपूत, एक मैच के अंदर 4 रन प्लस 1 विकेट, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है, लेट बैटिंग करेंगे, अगर आप चाहें तो इन्हें अवॉइड कर सकते हैं इस मैच के अंदर, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। वहीं दोस्तों आप ऑलराउंडर में देखोगे तो यहाँ पे आपको खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों गॉडबॉली, जो कि ये आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए इनको ट्राई करने हैं। टी टेन के अगर आप देखोगे दोस्तों 10 मैच के अंदर एक सौ छियासठ रन स्कोर कराया, प्लस 26 विकेट्स निकाले भी हैं। तो ये बैटिंग तो करेंगे ही, साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए नजर आएंगे और इस वजह से ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इनको अपने team के अंदर आप ज़रूर ट्राई करना दोस्तों, ये भी आपके लिए बेस्ट रहेगा। बाकी बात करेंगे भरत अमू के बारे में तो 21 मैच के अंदर 203 रन प्लस 1 विकेट है दोस्तों। ये भी बल्लेबाजी आपको team के टॉप ऑर्डर पे करते हुए नजर आएंगे, बॉलिंग कम करते हैं। फ़खर ज़मान 3 मैच के अंदर 192 रन स्कोर करा है। नौमन अफरीदी की बात करेंगे तो इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है, तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं दोस्तों। वहीं बॉलिंग में चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको तैफल अहमद खेलते हुए नजर आएंगे, जो 4 मैच के अंदर 9 रन प्लस 2 विकेट इनके नाम है। यहाँ बात करेंगे तो नमिश मेहता के बारे में, टी टेन दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में 9 मैच के अंदर 1 रन प्लस 11 विकेट निकाले हैं। इनका बॉलिंग देखोगे दोस्तों तो STRC के team के तरफ से ये team के 2 ओवर कंफर्म गेंदबाजी करते हैं और team के शानदार गेंदबाजों में से एक है। इनको एज ए बॉलर जरूर ट्राई करना, जो STRC की team की तरफ से 2 ओवर कंप्लीट गेंदबाजी करते हुए आपको दिख जाएंगे। वहीं अगर बात करेंगे मनोज नाग के बारे में दोस्तों, एक ही मैचेस खेला है, 2 विकेट निकाला है। अमरुल्ला की बात करेंगे 10 मैच के अंदर 47 रन प्लस 4 विकेट निकाले हैं। तो ये STRC का एक प्रोबेबल प्लेइंग 11 है, जिससे आज के मैच के अंदर खेलने के बहुत ज़्यादा चांस रहेंगे। लेकिन वही बेंचेस प्लेयर का रिकॉर्ड आप देखेंगे तो इमरान खान जो कि 3 मैच के अंदर 27 रन, सचिन की बात करेंगे सचिन देशपांडे जो कि 3 मैच के अंदर 29 रन प्लस यहाँ पे 3 विकेट इनके नाम है, ठीक है। तो ध्यान रखना ये दोनों के दोनों बेंचेस प्लेयर के लिस्ट में इन दोनों का नाम है। तो ये STRC का रिकॉर्ड है भाइयों जो आप देख रहे हो, तो ध्यान रखना दोस्तों, ये सारे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दिया है, सारे प्लेयर्स का टी टेन रिकॉर्ड इनके करियर के अंदर क्या रहा है, सारे डिटेल्स आप देख सकते हैं। लेकिन वहीं अगर बात करते हैं दोस्तों MECC के team के बारे में, तो दोस्तों MECC की जो team है इसमें जो team के टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए नजर आएंगे, जो team के टॉप यहाँ पे विकेट कीपिंग में दिखेंगे दोस्तों आपको तेजिंदर सरन जो कि टी टेन दो हज़ार बीस में देखोगे 4 मैच के अंदर 29 रन है। कमरन जजाई जो कि 4 मैच के अंदर 48 रन है। दोस्तों ये दोनों के दोनों विकेट कीपिंग के आपको विकेट कीपिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, मतलब विकेट कीपर में इन दोनों का ऑप्शन आपको नजर आएगा, जिसमें से दोस्तों यहाँ पे खेलने के चांस तेजिंदर सरन का ज़्यादा है। इनका रिकॉर्ड आप देख लो। बाकी बैटिंग में देखेंगे तो यहाँ पे दिलीप सिंह जो कि यहाँ पे 5 मैच के अंदर 55 रन स्कोर करा है। शिनवारी मुजीब की बात करेंगे दोस्तों तो 20 मैच के अंदर 331 रन स्कोर करा है। ये भी team के टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए नजर आएंगे, जो MECC के team के तरफ से दोस्तों बहुत बढ़िया बैट्समैन है और इनको अपने team के अंदर आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। कमरान चीमा की बात करेंगे टी टेन दो हज़ार बीस और इक्कीस का रिकॉर्ड 8 मैच के अंदर छप्पन रन प्लस 4 विकेट निकाले हैं। तो ये बैटिंग तो करेंगे ही, साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी कंफर्म 2 ओवर तक करते हुए दिखेंगे दोस्तों। तो MECC के team की तरफ से ये team के बेस्ट प्लेयर में से एक है और team के आपको बहुत ज़्यादा चांस है कि ओपन करते हुए दिखेंगे।
ऑलराउंडर में देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे विवेक खेलते हुए नजर आएंगे, जो पाँच मैच के अंदर 51 रन स्कोर करा स्कोर है दोस्तों इनका, देख सकते हैं पाँच मैच के अंदर है। बाकी यहाँ पे नेक्स्ट खिलाड़ी जो कि 2020 में देखोगे पाँच मैच के अंदर दो विकेट है, राइट आर्म फास्टर गेंदबाज है, यहाँ पे बैटिंग से कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। इकरामुल्लाह नसर जो कि पाँच मैच के अंदर 67 रन प्लस दो विकेट इनके नाम है दोस्तों। तो ये ऑलराउंडर सेक्शन का प्लेयर है। बाकी बॉलिंग में अगर आप चेक करते हैं तो प्रेम खेलते हुए नजर आएंगे, जो पाँच मैच के अंदर छः विकेट इनके नाम है, जो दो ओवर तक बॉलिंग कंफर्म करते हुए नजर आएंगे। टीम के बहुत शानदार गेंदबाज है दोस्तों। मोहम्मद इस्माइल जो कि पाँच मैच के अंदर एक रन प्लस सात विकेट, तो ये MECC के team की तरफ से ये भी team के दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे। सतीश, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। गुरप्रीत सिंह जो कि छः मैच के अंदर नौ विकेट निकाले हैं, जो राइट आर्म फास्टर गेंदबाज है दोस्तों, MECC की team की तरफ से दो ओवर तक कंफर्म बॉलिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे एड्रेस के बारे में, तो ये जो है इनका कोई भी रिकॉर्ड मौजूद नहीं है दोस्तों। यहाँ तक था MECC का एक प्रॉबल प्लेइंग इलेवन, ठीक है। लेकिन बेंचेस प्लेयर का रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे दोस्तों, मिगेल यार मोहम्मद खेलते हुए नजर आएंगे, जो टी टेन दो हज़ार बीस में पाँच मैच के अंदर पैंतीस रन स्कोर कराया दोस्तों। और रवि चौधरी की बात किया जाए दोस्तों, दस मैच के अंदर दो सौ आठ run plus उन्नीस wicket, right arm faster गेंदबाज है, प्लस राइट हैंड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। अगर ये खेलते हैं ना MECC की team की तरफ से, अगर ये लाइनअप में रहता है तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, ध्यान रखना। अगर ये लाइनअप में रहता है तो इनको अपनी team के अंदर आप ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ तक था STRC और MECC का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बैटिंग ऑर्डर के साथ। इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है दोस्तों, स्टेट्स को फॉलो करते हुए अपने team में प्लेयर्स को ले सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक team बना के रखा है डेमो team बिफोर लाइनअप का, क्योंकि देखो ये ना अभी मतलब नया मैच होगा, कोई भी खिलाड़ी अगर लाइनअप से मिस होता है मेरे team से तो वो team आपको अपडेट कर दिया जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। और इस वजह से मैं कहता हूँ कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना, एक बार ज्वाइन ज़रूर कर लेना। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। ए घोष को मैं ट्राई करूंगा, जो STRC के team की तरफ से team के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करने के लिए आएंगे दोस्तों। इनका रिकॉर्ड मुझे बेटर लगा है और साथ ही साथ आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट्स देने के चांस रहेंगे। बाकी अगर आप चाहें तो के जजाई को ट्राई कर सकते हैं। पीशिंग का भी रिकॉर्ड आपने देखा है, जो कि ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, अगर लाइन में रहता है तो ये एक बढ़िया प्लेयर रह सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप देखेंगे बैटिंग में तो मैंने चार बैट्समैन को ले रखा है, एशिंग बेस्ट रहेगा, डीशिंग और यहाँ पे एस मुजीब। दोस्तों के चीमा को अपने team के अंदर ट्राई करेंगे। ये जो तीन बैट्समैन है ना, मतलब एमसीसी की team की तरफ से, ये तीनों के तीनों आपके team में होना जरूरी है। ए सिंह को भी ट्राई करना है STRC की team की तरफ से, ये भी बेस्ट है। तो मैं चार बैट्समैन को अपनी team के अंदर ट्राई करता हूँ। वहीं ऑलराउंडर में देखेंगे तो मैंने तीन ऑलराउंडर को ले रखा है। गोडबोले जो इनको कैप्टनसी के लिए बेस्ट बताया था, बी बी एम ओ को मैं ट्राई करूंगा, ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। इन दोनों को मैं अपनी team के अंदर ट्राई करने वाला हूं, जो ऑलराउंडर सेक्शन में आपके team में होना मस्ट है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे अजंता को भी ट्राई कर सकते हैं, बी अजंता जो कि MECC के team की तरफ से ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे, तो इनका भी रिकॉर्ड बेटर है। बाकी अगर आप देखेंगे दोस्तों स्टेट्स उतना बेटर नहीं है, लेकिन यहाँ पे आई नसर ये एक और बढ़िया प्लेयर है, याद रखना इनका सिलेक्शन कम है, स्पिनर गेंदबाज है, लेकिन अगर ये खेलते हैं तो ध्यान रखना बहुत अच्छे प्लेयर है। मैं फिलहाल ट्राई करता हूँ ये मानते हुए कि ये लाइनअप में रहेंगे।
बाकी दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे बॉलिंग सेक्शन में तो मैंने यहाँ पे तीन बॉलर को ले रखा है जो कि MECC की team की तरफ से दोनों के दोनों team के बेहतरीन गेंदबाज है जो दो दो बार कंफर्म गेंदबाजी करेंगे। बाकी यहाँ पे मैं बड़वाल को ट्राई करूंगा जो STRC की team की तरफ से दो बार कंप्लीट बॉलिंग करेंगे। अब रहा दोस्तों team प्रीव्यू की बात तो कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे गोडबोले को ट्राई करता हूँ, वाइस कैप्टनसी के लिए डी सिंह के साथ मैं जाऊँगा, ये भी बेस्ट रहने वाला है। तो दोस्तों ये मेरे साइड से team है जो आप देख रहे हो, इसमें अगर आपको एक दो प्लेयर चेंजेस करने हैं अपने साइड से तो अपने साइड से आप एक दो प्लेयर चेंज कर सकते हैं। ये नया मैच आपको पता होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जितने प्लेयर्स का रिकॉर्ड मैंने यहाँ पे इकट्ठा करा था, स्टेट्स इकट्ठा करा था, उसके बेसिस पे मैंने team बना के रखा है, ठीक है। तो ये team अभी सेव कर लो, अगर इसमें कोई बदलाव आता है तो फाइनल team आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। Thanks for watching.